इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Olmizest AM Tablet में दो दवाएं मौजूद हैं, जो हाई ब्लड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करती हैं. ब्लड प्रेश को कम करने से भविश्य में होट अटैक या स्ट्रोक होने के आपके जोखिम को कम करने में मदद मिलती है. Olmizest AM Tablet को खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है. डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे रोज नियमित रूप से एक तैस समय पर लेना बहतर होता है. डोग्ज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं, तो भी इस दवा को लेते रहना आवश्यक है. आपके ब्लड प्रेश को कम करके, यह आपके हॉट अटैक या स्ट्रोक के जोखिम को कम करती है. इसलिए इसे लेना तब तक बंद न करें जब तक कि आपका डॉक्टर ऐसा करने के लिए आपको नहीं कहता. आप एक्टिव रहकर धूमडपान बंद कर और कम नमक व कम वसा वाला भोजन लेकर अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करें. इससे दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है. इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट में आपके टकने या पैर में सूजन यानि की इडिमा नींद आना, चक्कर आना, सिर्द दर्द, स्वाद में बदलाव, पेट खराब होना और ठकान शामिल हैं. चूंकि इससे नींद आना और चक्कर आना हो सकता है, इसलिए जब तक यह पता नहीं चल जाए कि यह दवा आपको किस प्रकार प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या मान से के कागरता की आवश्यक्ता वाला कोई काम न करें. अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान हैं या इन में कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको किड्नी या लिवर से संबन्धित कोई समस्या या बहुत अधिक डिहाइडरेशन है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपके बलड प्रेश की नियमित निग्रानी रखी जाएगी और आपके केड्नी फंक्शन की भी जाँच करनी पर सकती है.